हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Manan cookings में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आइसक्रीम की रेसिपी। और अगर मैं ये कहूँ आपसे कि इस आइसक्रीम को खाकर आप बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा पाने वाले हैं, तो क्या कहेंगे आप? हम्म? हाँ जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह से, क्योंकि हमने इसे बनाया है सेमल k phoolon से। और आप जानते हैं कि सेमल के जो फूल होते हैं वो बहुत सारी बीमारियों में फ़ायदा करते हैं। जैसे कि अगर आप ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम आपको हो गई है, महिलाओं में 15 से 45 वर्ष की उम्र में क्या होता है, वाइट डिस्चार्ज होने लगता है, और यदि अगर ये ज़्यादा हो जाए तो शारीरिक कमजोरी आने लगती है। तो इसे जो ये फंगल डिजीज़ होते हैं इसे दूर करता है आ, सेमल का फूल। और इसके अलावा यदि आपके शरीर में कहीं भी गांठ हो गई है, पिंपल हो गए हैं या फिर ट्यूमर जैसी समस्या है तो उसको भी दूर करता है। इसके अलावा यदि आपको शुगर है तो शुगर में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा ब्लड प्यूरीफायर का काम करता है ये। और यहाँ तक कि यदि जो महिलाएँ स्तनपान करवा रही हैं तो उनके दूध में भी वृद्धि करता है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इसका जो पेड़ है उसमें कांटेदार जो है आकृति निकली होती है। यदि इसे पीस कर हम दूध में मिश्री के साथ मिलाकर पीते हैं तो हमारी समस्याओं में निजात मिलता है। इसके अलावा इसके फूल, फल, छाल, जड़ का भी सेवन किया जाता है। तो यहाँ पर मैं पब्लिक पार्क में घूमने गई थी और वहाँ पर देखिए एक पेड़ था लगा हुआ, तो मैं बहुत सारे फूल लेकर आई हूँ और इसके इतने सारे फ़ायदे हैं तो क्यों ना इसकी जो है रेसिपी बना ली जाए। तो इसके जो ग्रीन पार्ट है इसे तो हम सब्जी बनाएंगे इसकी, वो भी दिखाएंगे आपको। और ये जो कलियां हैं इसे निकाल कर हम अलग कर लेंगे। ये बहुत ही खूबसूरत सा लगता है और इसकी बड़े पैमाने पर खेती की जाती है क्योंकि इसका औषधिक गुण है तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और जो इसका बाकी पार्ट बचेगा उसे हम सुखाकर पाउडर बना लेंगे और वो भी काम आएगा। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये फूल और बहुत बड़ी बड़ी कलियां हैं। इसे निकाल कर धोकर हम थोड़ा सा सुखा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने धोकर सुखा लिया था ताकि इसकी जो पानी है वो बिल्कुल झड़ जाए। और थोड़ी सी कलियां जो है ना धूप में मुरझा गई हैं, पर कोई बात नहीं, हम इसे क्या करेंगे, काट कर मिक्सी ग्राइंडर में पीसेंगे पानी डालकर, क्योंकि बिना पानी डाले ये पीसेगा नहीं। और यहाँ पर मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। तो इसको पीसते हैं जब तो इसका कलर चेंज हो जाता है और पीसने के बाद इसे छानने वानने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल स्मूथ पेस्ट आपको भी बनाकर तैयार कर लेना है इसका। और इसके बाद हम क्या करेंगे कि मीठे के लिए हम लेंगे मिश्री। धागे वाली मिश्री यहाँ पर मैंने ली है। चीनी का इस्तेमाल ना ही करें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जो नुस्खा बताया गया है वो यही है कि मिश्री के साथ अगर हम इसे लेते हैं दूध दूध में तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो हम उसी आ, आ, को ध्यान में रखते हुए हम अपनी रेसिपी बनाएंगे आइसक्रीम की। तो यहाँ पर जो आ, मैंने पेस्ट बना के रखा था उसे गैस पर चढ़ा दिया है और इसको मैं पकाऊंगी। अब पकाने के लिए मैंने इसका घी तेल का कोई किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है। और इसमें क्या है ना कि थोड़ा सा चिपचिपापन होता है, जैसे आप भिंडी की सब्ज़ी बनाते हैं तो भिंडी में चिपचिपापन होता है, और यदि आपको दाल वगैरह में डालना होता है तो पहले आप उसे थोड़ा फ्राई कर लेते हैं, है ना। तो इसी तरह से हम इसे फ्राई करेंगे पर बिना घी तेल के, ठीक। तो इसको हमने पका लेना है। तो आ, कम से कम पाँच से सात मिनट पकाने के बाद मैं इसमें अब मिश्री डाल दूँगी मीठे के लिए। तो मीठा आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। तो यहाँ पर मिश्री को डालने के बाद मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे अच्छे से चलाते हुए पका लूँगी। तो यदि हम इसे डायरेक्ट डालेंगे तो इसे हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि मैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें चिपचिपापन होता है तो ये आपके काबू में नहीं आएगा, है ना। तो इसको हमने पका लिया तो इसका कलर देखिए बिल्कुल कॉफ़ी के कलर जैसा हो गया है, ब्राउन। और अगर मैं आपको कलछी से डाल कर दिखाऊं तो ये अच्छे से पक चुका है। तो इसको हम फ्रिज में ठंडा करके फ्रिज में डब्बे में भरकर रख सकते हैं इस स्टेज में, और जब कभी मन करे आपका icecream बनाने का तो आप उसे निकाल कर दूध में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है डेढ़ लीटर के करीब दूध, और दूध को बस चलाते हुए हमें इसे पकाना है, इसे हाफ़ कर लेना है ताकि थोड़ा गाढ़ा हो जाए। तो यहाँ पर देखिए पकाते हुए ये लगभग हाफ़ लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है, पर यहाँ पर थोड़ा सा मीठे के लिए मैं और इसमें मिश्री का पाउडर डाल देती हूँ, क्योंकि जो icecream है वो थोड़ी मीठी ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैंने फ्लेवर के लिए इलायची डाल दी है। यहाँ पर मैं कोई एसेंस नहीं प्रयोग कर रही हूँ क्योंकि मुझे नहीं लगता कि प्रकृति से थोड़ा छेड़छाड़ करना ठीक होगा। तो यहाँ पर जो हमने उसका पेस्ट बना कर रखा था मिश्री के साथ, तो इसको मैं डाल दूँगी। करीब पाँच से छः चम्मच के करीब मैं इसमें ये पेस्ट डाल दूँगी सेमल k phoolon का, और इसको डालकर मैं तीन से चार मिनट के लिए पका लूँगी। तो इलायची का फ्लेवर अगर आप डालते हैं ना तो बहुत ही अच्छा गजब का टेस्ट आता है इसमें, तो कोई फ्लेवर डालने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर देखिए पकाते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये काफ़ी अच्छा गाढ़ा हो गया। तो इसको हम पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे, ठीक। और ठंडा यहाँ पर देखिए ठंडा हो चुका है और ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है पहले से ठंडा होने के बाद। और अब मैं क्या करूँगी, इसे टाइट कंटेनर में भर कर फ्रिज में जहाँ पर बर्फ़ जमाते हैं ना वहाँ पर रख दूँगी। करीब करीब दस से बारह घंटे के लिए मैं इसको रख दूँगी और फिर उसके बाद हम देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए दस से बारह घंटे बाद मैं आपसे मिल रही हूँ और इसे खोल कर हम चेक करते हैं। तो ये देखिए वाह, हमारी icecream बिल्कुल जम कर तैयार हो गई है। तो अब हम इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए, वाओ, बड़ी मस्त लग रही है देखने में और खाने में हमने खा के देखी थी, बहुत ही गजब की लगती है। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो अगर आपको काढ़ा वाढ़ा बनाकर पीने को कोई कहेगा तो क्या आप पिएंगे? नहीं ना। तो इस तरह से icecream बनाकर खाएं सेमल k phoolon की और अब फ़ायदा उठाएं, मतलब जितने भी इसके औषधिक गुण हैं उसका फ़ायदा मज़े मज़े में उठाएं, है ना, क्यों ना सिकोड़नी। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी पता चले इसके फ़ायदों के बारे में। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.